टोपिक छे काच ना प्रिजम वडे श्वेत प्रकाश्न वक्री बहुँ तम्मे क्यारे चौमासा दर्मियान मेग धनुष्य छे ना भवियरंगों ने जोयाँच। अपने आ प्रश्नने समझीए ते पहला फरी थी प्रिजम वडे तम्मे क्यारे चौमासा दर्मियान मेग धनुष्य ना भवियरंगों ने जोयाँच। प्रता प्रकाश्ना वपई भवन न विचार कले। काचना प्रिजम नी धलेली वक्री भवन कारक सपाटियों एक रोचक घटना दर्शावेच। एने पन आपड़े प्रवुती द्वारा छे एस समझवारूँच। प्रभ। एने पन आपड़े प्रवुती द्वारा समझच। प्रवुती वड़े आपड़े छे एस समझवारूँच। क्या आपने कभी सूजा है कि वर्षा के तुरंत बाद आपको आकाश में इंद्र धनुष क्यों दिखाई देता है ये चमकिले रंग कहां से आ जाते हैं हाँ इसे प्रकाश के परिक्षेपन की परिखटना द्वारा स्वश्टिक किया जा सकता है आईए देखें कि हम अपना खुद का इंद्र धनुष किस प्रकार बना सकते हैं आपको इसके लिए एक श्वेत प्रकाश वाली टॉर्च, पिन्होल वाले एक कार्ट बोर्ट और काज के एक प्रिज्म की आविशक्ता होगी एक बंद कमरे में कार्ट बोर्ट को टॉर्च और प्रिज्म के पीच में एक मेज पर रखतें पर्दे खीचतें और लाइटों के स्विच बंद करतें जिससे कमरे में अधिरा हो जाए तौर्च का स्विच आउन कर दें प्रकाश का एक पतलव पुंज छेर से होकर निकलता है और गाज की प्रिज्म पर पढ़ता है आश्चरी जनक है है न? न्यूटन ने पहली बाद इसका ज्यान किया कि प्रकाश की शुएद किरण जैसे की सुरी के प्रकाश की किरण विभिन रंगों का सहुजन होती है जब श्वेद प्रकाश प्रिज्म में प्रवेश करता है तो यह अपवर्तित होकर साथ विभिन रंगों की किरणे उदपन करता है प्रतेक रंग के लिए अपुवड़्दम का कूण अलग-अलग होता है इस तरह से प्रतेक रंग आपटित कि रंग की संदर्ख में एक भिन कूण पर मुड़ जाता है और रंग विभख्द हो जाते हैं प्रकाश के पुंज का इसके निर्मानक रंगों में विभक्त हो जाना प्रकाश का परिक्षेपन कहलाता है और रंगों की पट्टी स्पेक्ट्रम कहना दिए है अब आप जानते हैं कि प्रकाश अपने विभिन रंगों में किस तरह विभक्त हो जाता है आईए देखें कि इंद्रिधनुष कैसे निर्मित होता है आखाश में इंद्रिधनुष दो चीजों की सहेता से निर्मित होता है सुरिक तथा जल की बूते ये जलकी बूंदें वर्षा, मेग या गुहासे के रूप में हो सकती है सुरी का प्रकाश वायू में मौजूद जलकी बूंदों में प्रवेश करने पर मुड़ जाता है जलकी बूंदें सुरी के प्रकाश को आंतरिक परवर्दित करतेती हैं और यह प्रकाश वायू में बाहर निकलने पर पुना अपुवर्दित हो जाता है। इस तरह से प्रतेग जल की पूंद एक प्रिज्म की तरह कारे करती है और सोरी के प्रकाश को परिक्षेपित करतेती है। जल की ऐसी करोंगों पूंदे एक साथ मिलकर आकाश में धनुष जैसे स्पेक्ट्रम की आकरिती बना देती हैं। परिवर्णी शब्द विप्योर को प्रकाश के श्वेत पुंज में रंगों का क्रंग याद रखने के लिए उप्योग किया जाता है। स्पेक्ट्रम में आप देख सकते हैं कि लाल रंग सबसे कम मुड़ता है और पैगनी रंग सबसे अधिक मुड़ जाता है। आज़े अब हमारे प्रिज्म और टॉर्च वाली प्रयोगी का वैवस्था पर फिर से लौटें। यदि हम निर्कामी स्पेक्ट्रम के संभुख एक और प्रिज्म रखते हैं तो क्या होगा। क्या आपने जिखा कि आपने श्वेद प्रकाश का पंज फिर से प्राप्द कर दिया। यदि आप इन साथों रंगों को एक में मिला दें तो क्या होगा। क्या आपके विचार में श्वेद प्रकाश प्राप्द होगा। द्रिश्य प्रकाश स्पेक्ट्रम के रंग उना संयोजित किये जाने पर श्वेत प्रकाश बनाते हैं आईए इसे सिद्ध करने के लिए एक सरल प्रयोग करें कागस की एक जक्ति लें और इस पर साथ भाग बनाएं कि प्रदिः भाको द्रिश स्पेक्ट्रम के रंगों के क्रम के अनुसार रह दें अब जग्ती को खुमा दें जग्ति का रंग श्वेत दिखने लगता है याद रखें कि जग्ति के वल सफेध प्रतीध होती है यह वास्तों में शेट फ्रकाश का परवर्थन नहीं करती है जोवा मलता रंगो नोय ख्रमनी अंधर लखो तो तमने का ऑ रितनी सवरजना जोवा मली श्वेट प्रकाश कीरण तमे अपाथ किरू अने परवर्थन नंपामी आ दरिम्यान चा रंगो नी सवरजना आ प्रकार ना पटु तमने एक मले होषण चेन आपणे भरणों पट गई यह जे बराबे तो इह रंगो नी यादी बनाओ ने बराबे तो इह यादी प्रमाणिय थोश्चर शौथी प्यालो जामली वायलेट बराबे निलो एन्डीको बराबे गली जोगलाँ डुकमा लीलो निलो वादली निलो जामली, निलो, वादली, लीलो, पीलो, नारंगी अने रातो पर अबर कुल तमने साथ अलग-अलग रंगो ना पट्टाओ जुवा मलश्य कितला पांच अने बे साथ पर अबर कुल साथ रंगो ना पट्टाओ जुवा मलश्य यहां थी पेलो हशे या निच्चे थी शरू करवानों छो, निच्चे थी जामली, निलो, वादली, लिलो, पिलो, नारगी, रातो, आया सैज, इफेक्ट जोवा मले जहां करूती नेंदर, कई भादों अनुद। तो आया आपने आ प्रमाणे प्रकाष ना वरणों पट छे, एज हुआ मले जहें, रंगो नकरम याद राखवा माटे तुकी लिद छे, तुक आक्षरो, ये नाम ना प्रथम प्रथम अक्षरो लिए, जाभर जामली, निफ और लिलो, वादली, लिलो, पिलो, नारगी, तु तुक मा शुँँ थसे, जानी वाली पिनारा, जानी वाली पिनारा, सात रंगो, जामली, निलो, वादली, लिलो, पिलो, नारगी ने रातों। एंगलीष निये दर विब्ग्रियो, V-I-B-G-Y-O-R, विब्रियो, विब्ग्रियो, ग्रेयो, ब्रव, एउपियो गिब्रियो, पर एंगलीष आपणे अवांटे अगत्य नुए अपणे गुजराती मेडिये मदा आछे ले जानी वाली पिनाराय दरग्जो प्रकाश ना आग रंगो ना पट्टा ने वरणपट गहे छे लिए वरणपट नी जो तमने व्याख्या कूँ छे तो तमारे आविकाईक लखवानी थशुँँँँँँँ जारे श्वेत प्रकाश ने प्रिजम जेवी कोई सपाटी माथी पसार करवामा आवे छे त्यारे प्रकाश ना खटकरंगो नो पट्टो मले छे आ फ्रकाश ना ऐखटकरंगो ना पट्टा ने शुँखे छे श्व्याग्ट्रम तम्ये मेंजिबरे प्रिजम जेवी कोई वक्री भवनकारक्शा पाटी। अथो अथो ब्रकाश ना किर्णोंने विभाजन पामती कोई सपाटी छे अबने एक्ख्या में उलखवा नूँछे जयरे कोई प्रिजम जिवी सपाटी उपर प्रकाश आपात थाई छे त्यारे प्रकाश नो तेना घटकरंगों मा विभाजन दाए छे प्रकाश ना घटकरंगों ना पट्टा ने छे या वरणपट अथो तो स्प्रैक्ट्रम कहे छे तवे कदाश तमने वरणपट जुआ अमलें तो बद्धारंगों सहले थिवलगनों जुई छे तेम छता तम्ये एक विजावत्चे नो भेत्तो पार्खिश्ण प्रकाश नो तेना घटकरंगों मा विभाजन धवानी छे या घटना ने छे प्रकाश नो विभाजन कहे छे श्वेत प्रकाष्णू एना घटक रंगों मा विभाजन थवाली जे घटना चे ए घटना ने प्रकाष्णू विभाजन रहाब कहवा मा आवे चे तो आथ यू विभाजन तमें जोयू के श्वेत प्रकाश नू प्रिजम वडे तेना साथ घटक रंगो मा विभा जन थाईछे अलग अलग साथ घटक रंगो निएंदर एमा विभा जन थाईछे आपण ने छे इ आ रंगो के मुँड़ेश चुँ एवू थाई छे के जनकारणे आ सात रंगो अलग पड़ी जाएचे नकर आउतो प्रकाश टोर्च माथे आउतो प्रकाश निपस हरिया माथे आउतो प्रकाश यह पजरूंग नोँअचे तमने देखाएचे श्वेत छे साथ अलग इलग रंगो तो आपने क्याम अलग मेले तो हुँ घटना बन रवर येनी पाचलनु उष्टूं भिग्णानी कारण ओईश जैने कारण आ साथ रंगो अलग पिले प्रिजम बडे साथ घटक रंगो मा विभाजन थाईचे आपने आ रंगो केम मलेश प्रिजम माथी पसार्तता प्रकाशना जुदात्दा रंगो जुदात्दा रंगो अपात गिरणनी सापेक्षे जुदाता खुणे ओलेश लाल प्रकाश सौथी ओछ वलेश जारे जामली प्रकाश सौथी वधु वलेश आम दरेक रंगो ना किरण अचुदात्दा मारगे निकलेशे अने अलग देख्याएचे आपने वर्णपट मा जे जुईएचे ये त्या बिन रंगो नो पट्टो अचे हवे जो हवे खरेखर थाएचे शुईएचे जारे तमे छे इप्रकाश ना किरणों ने आपात करो छो ने पर एवा समिय चे ये अलग लग खुणे चे इवलेश आपात किरण जो आ दिशा मा जेश पर तुँ आपात किरण नी सापेक्षे चे ये अलग लग रंगो नो प्रकाश अलग लग खुणे वलेश आपात किरण नी सापेक्षे चे ये प्रकाश ना रंगो छे अलग लग लग खुणाय वलेश अया तम लेह जवात करीश भयात किरच काश तो हे मशुघ मा थी परसार तका जुदा दा रंगो आपात किरण नी सापेक्षे चुदा ये लग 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 प्रकाश ओसो उलग लग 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 प्रिजम माथी मार मिकलती वक्ते छे जे अधु वलो होए ये लास्ट माँ पांट छे जे ओछो वले छे ए प्याला पांट छे जुद्यादा मार्गे निकलवानेली दे अलग अलग देखाई छे आपने वर्णपट माँ एने जोई शक्तिया छे तो दरेक रंग छे ने एने पोई वक्री भवन कारक सपाटी छे ने प्रिजम प्रिजम नी अंदर जड़प अलग लग छे लाल रंग ना प्रकाष्टी जड़प छे ने ए सौथी वधार है छे और जेनी जड़प वधार हुए पैलो कोची है पैलो कोची है लाल रंग नी तरंग लंबाए वधू छे ने कारण एनी जड़प वधू छे यादरापवाई साथ रंग छे ने माँ सौथी वधूत रंग लंबाए दराव तो कोई रंग लंग लंग छे एज कारण सह छे ए ट्राफिक सिग्नल नी दर उभारेवानो रंग लाल हुए खत्रो चैन कहीं छे यापनने खत्रो होई ए दिया थि डेंजर होई आइज़र नी साइन छे रेड कलण ने वह लाल रंग लंग लाज थी देखाया दजाल रंग लेव अम मों केंग लेपसी पैसी अलग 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 वई शकें यह मापड यह आपडन पढू तो आलग स्रा लाल रंणी तरंग लंबाई सौथी वदू छे अधले सौथी प्याला जर्षे एनि जे कोईबी माध्यम मा लाल रंणी जड़प छे एकाजमा अधले के प्रिजम नीदर सौथी वदू छे लेनों पट्टो प्याला पडशे वर रातों पची छे इनारंगी आउशे तीची प अधले पक इनि भेग पन सौथी वचो से याने कारने एनी तरंग लंबाय बन ओची छे जहामली रंगने तरंग लंबाय, सौथी वची वच। तो और या कारण धनने आपी दितुगे अधले कारण आपी दित्यों इन्हीं जानिक में नोव कुस्क होई जो एक वान गिरू थू आ काम कज गिरू गोने तो आईजेक न्यूटन ने सुर्य प्रकाष नो वरणपट मेलवा माटे सव प्रथम प्रिजवन अभियग करियो जो जो मेख धनूष छे एक की विरित बने यापड़ागल जो जो मेख धनूष आ रंगोने अलग पाड़ी शक्तू होई तो आपड़े कई याँ एवी 100 रचना करियेक जेन कारणे आ रंगो बधा अलग पड़े पर आपड़े कईक एवी 100 रचना करिवी शुए जेन कारणे आ रंगो अलग पड़े तो आउँ काम छे इस सर आईजेक न्यूटरन नामना बिग्जानी केते तेने बीजो आओ एक प्रिजम पन बात रो पेला वरनपट मेड़ा है प्रिजम लें श्वेद प्रकाश मा थे आओ ता वरनपट नू वधारे विभाजन करवानो परेतने केरो पर आंतो तेने वधाराना रंगो मलयानी क्यार बात तेने एक एवो प्रिजम लेटे पहला करता उंजो बटो पेला एने एक निपले बे प्रिजम है न के साध रंगो मलयाने अजी शुर्य प्रकाश ना किरणों नू छे विभाजन करी शकाए साथ अलग पढ़िया एमकची अजी उंए एक प्रिजम बीजो आम्रस्ताम मुखी दो तो चव उत्थी जे अजी भाग पड़े त्रीजो मुखो तो पड़े पड़े बीजो में मुखी यो तो ये साथ द्रंगो एने बैयात बे प्रिजम मुखवा अच्छता यहले पशी हैना शुक्यरो एक प्रिजम सितो गोटफ है चत्तो अन एक प्रिजम उल्टो गोट एक चत्तो अन एक उल्टो गोटव्टो थो तो शू थी यू पाच्छो तईने श्वेद प्रकाश मुखवा वर्ण पट्ना हमल। प्रकाशना किरणा भेगा थी, अलग बिभाजन थी, अर बीजा के मासेयोगी करन थी, भेगा थी, अर बाच हो छे श्वेत वर्णपट पड़ेगे, त्यार बाद त्यार आओ एक प्रिजम लेगे, उंधो गोठवियो, ब्राबर आम चे वर्णपटना बद्धा जरंगो छे बीजा प्रिजम माथी पसार करिए, थवा डिदा, त्यार जोई हो के बीजा प्रिजम माथी, भीजी बाचु श्वेत प्रकाशना किरणा पुंज निरग में पामें, आओ लोकन पर थी, न्यूटने विचार आवियो के सुर्या प्रकाश किला रंगो नो बने लो छे, सात सुर्या प्रकाश किल सात रंगो नो बने लो, छे, ब्रब, कांकेन वर्ण पढ़ थी आ सात रंगो ने अलग पाइना, अजो समझ्यो, आ प्रकाश, जे सफेद प्रकाश तमने देखाई छे, सुर्या प्रकाश अतो लेंप माथी आउतो प्रकाश, एलेडी लेंप माथी तो कोई पन प्रकाश के सोर्य प्रकाश जेवो वर्ण पन पन आवेछे तेने गणिवार श्वेद प्रकाश पन के हाँच तो आतो समझी लिदा पड़ एक मेग दनुष्ण नी घटना किविरी ते सर जाएछे किविरी ते बनेचे एनो ख्याला बड़े मेग दनुष्ण रज्जाएछे तो मेग दनुष्य वर्साद पड़वाद पची जही आकाश मां जोवामल्दी प्राक्रोतिक वर्ण पड़िछे एक दनुष्य वर्साद पड़िया पची आकाश नी दर जोवामल्दी छे एप्राक्रोतिक वर्ण पड़िछे तो शू थाये चे आमा प्रिजमनु काम कोन करें? कुद्रति नी ते वर्ण पड़ बन्या चे तो यह प्रिजमनु काम चे इन्या चे ए पाणीना सुक्षम बिंदू होका है सुर्यना प्रकाश नी विभाजन ठीथाये चाए च किरान आवता प्रकाश वर्तई अब उन्दो दाखल्थ अनल चता प्रकाष Όसा चर्थtv वक्रिववन करे चे रता अन्थत्यारवाद। आंत्रिक परावर्तन ने कारणे विविद्रंगो उलोगन कारणी आंक्स दिक माँचे शे, भाई छेशु, तो एज घटना जो आमले शे, आनि आकरूती एक तमने थोणी गणी नाउनीत निंद आपिली अर्ष, जो जो, नेक दनुष्णी घटना वर्णव, तो वातावनी व सवरी, इया संकुन सवरचना आपिछे, शुरियनो प्रकाष छे, शुरियनो प्रकाष कोई आख उपर पड़े, आँख सोरी, आएक ना नुँ वर्षाद नुपाणी न टीपू छे, जाकल नुपू छे, यानि पर सुरियनो प्रकाष पड़े छे, સુલેन પ्रकाष પડवાનੇ लી દે યે સૌ પેલ આયનુશો થશે વક્ર ભાવનને વિભાજની त्यार बाद ये अंदर ने अंदर पाणी नी सपाटी अथड़ा अचे अगलेनु पुर्णा अंत्रिक परावरतन थाश आ पुर्णा अंत्रिक परावरतन थें साथय साथ रंगो छे आहिया कोई व्यक्ति उभोई ने अवुलोकन कार उंकदाश आहिया सुग पुर्णा अंत्रिक परावरतन थें पुर्णा अंत्रिक परावरतन थें पुर्णा अंत्रिक परावरतन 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 पाणिना अनेक बून्द बून्द छे अप्रिजम तरीके वरते अने चे आगटना बने जो जो तम्हें मेग दनुशम मुटा बागे जाकल जो दिमो दिमो वर्सादाउतों ये समय जोवा मले आतालमा बेजनु प्रमाण भतारेवों ये वास मही जोवा मले छे तो अहीं आशू किदू छे कि पुर्ण आंत्रीक परावर्तन अंदे प्रकाष ना विवाजन अत्वा आंत्रीक परावर्तन ने कारने विविद्रंगो उलोगन कारनी आर सुधी पहुचे छे सुरिय देखातो होए तेवाद दिवसो जो तम्ये सुरिय तरफ पीट फिर्विना उभार हो अन्य पाणी ना दोद के पाणी ना पुवारा माथी आकाष तरफ जोड तो पन तमने बेगत दुष देखाए तो घणी बार जोवार मले छातने सुरिय देखातो होए तिय दिवसे तमार शुकरवनुचे तमारे पीट नी पाचल सुरिय तरफ पीट राख वजनुचे पीट फिर्विने पाणी ना दोद के पुवारा माथी तमाराम आकाष तरफ जोवानुचे तो पन तमने चे ए मेघ दनुष छे ए देखाए तो आती प्रकाश ना विवाजन ने कारणे चुवामल ती गटना चे प्रवे ए मेघ दनुष ए तमने चुवामलाचे ए पन चे ने कारणे थाई छे प्रिजम ना वक्री भवन प्रकाश ना विवाजन वक्री भवन ने पूर्णा दरी परे और तरहां त्रवन गटना एक साथे पाणी ना टीपानी दा चुवामलाचे अए अनेक दून्दो छे ए ए अर्ष्ट्याने मेघ दनुष रचाश का तमने पूछ एक मेघ दनुष डेखावा पाचल जरूली शर्णतों पीच तो पन चे आवस्तु तमारे लखवी पाणी